सुप्रिम कोर्ट के 9 सितंबर को दिये गए फैसले के बाद राजी चिनाओ आयोगनी राजी की पाच जिला परिशदों व तैतिस पंचाय समिती में OVC सीटों पर उपचिनाओ करने का कारेक्रम खोशित करा दिया है पाच अक्टूबर को मद्दान की घुशना करने से अचानक ही सभी राजीतिक दल सक्रिय हो गए है नाकपर जिले में जिला परिशद की 16 OVC सीटों की मानतार रध हुई थी जिलाए मैने में चिनाओ आयोगनी उपचिनाओ का कारेक्रम जारी किया था और चिनाओ प्रक्रिया में नामांकन दाखिल करने तक की प्रक्रिया पुरी हो गए थी राजस सरकार द्वारा आयोग से कोर्णा को देखती हुई चिनाओ प्रक्रिया आगे बढ़ाने का निवीदन किया था और आयोग ने चिनाव को जैसे के तैसे ही सिती में सगित किया था अब सुप्रीम कोर्ट की आदेश पर आयोग ने अचानक ही 5 अक्टूबर को मदान की घोशना कर दी जिससे जिले में हल चल मज गई है किसी ने कलपना नहीं की थी कि अचानक ही कारेक्रम घोशित हो जाएगा क्योंकि सभी दल OVC आरेक्षिन की बिनाद चिनाव नहीं होने देने का दम भर रहे थी सुप्रीम कोर्ट 23 सितंबर को इस संदर में सुनवाई है और राजसरकार OVC Empirical Data के संदर में अपना पक्ष रख कर चिनाव को आगे करने की अपील फिर कर सकती है मदान के लिए केवल 21 दिन ही शेश बची हुए 5 अक्टूबर को मदान होना है चिनाव के लिए प्रशासन पहले ही तयार था लेकिन उम्मेदवारो को प्रचार के लिए महस दो सप्ता ही मिले है आचार सहिता भी लग हो गई है जिसके चलते एक एक दिन उम्मेदवारो के लिए महत्वपून हो गया है कैमरा पोसन राजकमार मोड के साथ दिशाहटवार BCN News नागपूर